Hello everyone, you are welcome to class. और अब हम एक दो पीडीएफ आप लोगों को इसमें मिलेंगी और दो पीडीएफ में आपके जो उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम है उससे रिलेटेड जितने क्वेश्चन बन सकते हैं, पॉसिबल क्वेश्चन बन सकते हैं, वो हम लोग करेंगे। क्योंकि जो पीडीएफ है उससे बेटर मुझे लगता है कि अगर आप इन शॉर्ट टॉपिक्स में अगर एमसीक्यू करते हैं तो ज़्यादा बेटर आप लोगों को नॉलेज हो जाएगा। तो जो उपभोक्ता अधिकारों की घोषणा हुई थी वो कब कहाँ पर हुई थी? वो संयुक्त राज्य अमेरिका में सबसे पहले हुई थी। ये वाला आप लोगों को याद करने की ज़रूरत नहीं है, बिहार सेवा का अधिकार इसे छोड़ देते हैं। लेकिन आ, कुछ और क्वेश्चंस हैं आप लोगों का तो वो आप लोग देख सकते हैं, इजी रहेगा आप लोगों के लिए। अंतर्राष्ट्रीय मानकीकरण संगठन आईएसओ जो है उसका मुख्यालय कहाँ है? तो वो जेनेवा में है। तो जो अंतर्राष्ट्रीय मानकीकरण संगठन है आईएसओ जो आप लोगों ने देखा होगा तो वो आप लोगों का जेनेवा में है। संयुक्त राष्ट्र संघ ने किस वर्ष उपभोक्ता के अधिकारों एवं सुरक्षा के लिए सिद्धांत निर्धारित किए थे? तो वो किए थे आपके 1985 में। मानवाधिकार आयोग की स्थापना कब हुई थी? वो हुई थी आपकी 1993 में। मैं आप लोगों को फिर से एक बार बोलूँगा कि आप लोग एक पेज लीजिए, पेन पेज लीजिए, तो उसमें आप लोग माइंड मैप ज़रूर बना लीजिए एमसीक्यू करने के बाद, कि जैसे आपने 1993 कर दिया, 85 कर दिया, ठीक है, इस तरह से आप लोगों के पास क्वेश्चन आते जाएंगे और आप लोग माइंड मैप एक पेज में बनाते हुए चलिए और फिर माइंड मैप से खुद को टेस्ट कीजिए। भारत में जो है राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मैंने आप लोगों को लिस्ट में भी बताया था, जो जियोग्राफी का मिसलेनियस था उसमें भी ये 24 दिसंबर ही था, लेकिन कहीं कहीं पर ये 15 मार्च है, ठीक है। तो और मैंने इसे करेक्शन भी किया था आपके ग्रुप में। तो यहाँ पे आप लोगों को ध्यान ये रखना है कि अगर पूछा जाए कि राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब है, ठीक है, तो भारत में राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? 24 दिसंबर को मनाया जाता है। तो विश्व उपभोक्ता दिवस आप लोगों का 15 मार्च को मनाया जाता है, ठीक है। विश्व उपभोक्ता दिवस आपका 15 मार्च था, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। चलिए आगे चलते हैं। निम्न में से कौन से भोज्य पदार्थों की शुद्धता की गारंटी देता है? तो वो है आपका एग मार्क। हॉलमार्क जो होता है वो किस चीज़ के लिए होता है? ये आप लोगों का कोई जैसे गहने वगैरह हैं या मेटल के केस में होता है। एग मार्क किस चीज़ की शुद्धता, भोजन की शुद्धता की आ, की गारंटी देता है। तो आपको एग एग हम लोग खाते हैं तो आपको खाने के पदार्थों के लिए आप लोगों को इसे याद रखना है। ये क्वेश्चन शायद पूछा ना जाए, लेकिन फिर भी ये है कि जो भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की घोषणा की गई थी वो कब हुई थी? तो 1986 में की गई थी, क्योंकि ये तो क्वेश्चन में ही है आप लोगों का। भारत के कौन से दो राज्य खनिज तेल के अग्रणी उत्पादक हैं? तो खनिज तेल आपका असम और गुजरात में है। देश में संरक्षण उपभोक्ता अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया था? यहाँ पर आप लोगों का लिखा हुआ है 1987।
तो आप लोगों को यहाँ पे ध्यान रखना है कि 86 में तो आप लोगों की ये घोषणा हुई थी, ठीक है, और जो है लागू कब हुए थे? 1987 में हुए थे। उपभोक्ता विवादों का शिकायतकर्ता कौन हो सकता है? स्वयं उपभोक्ता, केंद्रीय सरकार या राज्य सरकार के कानून के तहत निर्मित स्वयंसेवी उपभोक्ता संघ। तो इसमें आपके दोनों आंसर हैं। शिकायत का कारण क्या हो सकता है? आ, माल अगर जो मटेरियल है उसमें कोई फॉल्ट हो, या अगर मूल्य प्राइस जो होता है वो भी ज़्यादा ले लिया गया, ले लिया ले लिया तो, और किस्म विवरणानुसार न हो, मीन्स अगर आपकी कोई, जैसे आपने कोई मेडिसिन की बॉटल ले ली, ठीक है, अगर उसमें कोई फॉल्ट आ गया तो भी क्या होगा, गलत माना जाएगा। अगर इसके अंदर जो इंग्रेडिएंट्स लिखे गए हैं यहाँ पे और अगर ना हो इसमें, तो वो भी क्या माना जाता है, शिकायत कर सकते हैं आप लोग उसके लिए। उपभोक्ता कौन हो सकता है? माल क्रेता जो खरीदने वाला बायर, और सेवा प्राप्त करने वाला जो सर्विस जिससे दी जा रही है, और माल का क्रेता व सेवा प्राप्त करता, तो यहाँ पे दोनों के दोनों होंगे। अगर सर्विस प्रोवाइडर भी होगा, जैसे आ, हम कोई भी सर्विस खरीदते हैं तो वहाँ पे दोनों के दोनों क्या हो सकते हैं, उपभोक्ता माने जा सकते हैं। वर्तमान में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो हमारा कंज्यूमर है उसके कितने अधिकार माने गए हैं, मीन्स कितने राइट है, तो उसमें आपके एट राइट्स बताए गए हैं, ये आप लोगों को याद रखना है। भारत के उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 किस धारा में उपभोक्ता अधिकार अभी तक सम्मिलित नहीं किया गया है? तो वो है आपका स्वस्थ पर्यावरण अधिकार, बाकी उपचार का अधिकार हो गया, मूल्य का और सुनवाई का अधिकार ये है। सुरक्षा का अधिकार उपभोक्ता को देता है, बाद से सुरक्षा, अकाल से सुरक्षा या वस्तु सेवा से शरीर और संपत्ति की हानि से सुरक्षा। तो ये आपका थर्ड है कि जो सुरक्षा, अगर हम कहें कि सुरक्षा का अधिकार, ठीक है, राइट टू प्रोटेक्शन, तो किस चीज़ से प्रोटेक्शन की बात हो रही है? अगर हम कोई वस्तु या सेवा लेते हैं और उससे हमारा कोई नुकसान होता है तो उपभोक्ता को सुरक्षा का अधिकार के तहत हम उसमें कार्यवाही कर सकते हैं। देश में उपभोक्ता संरक्षण हेतु गठित सर्वोच्च अर्धन्यायिक जो संस्था है वो कौन सा है? तो वो है आपकी राष्ट्रीय आयोग। राजस्थान राज्य उपभोक्ता संरक्षण आयोग का गठन कब किया गया था? तो 26 मई 1988 को किया गया था। राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है वो आप लोगों को हम देख चुके हैं, 24 दिसंबर, ये काफ़ी बार पूछा गया है। उसके बाद है उपभोक्ता हितों के संरक्षण, जो उपभोक्ता कंज्यूमर के जो इंटरेस्ट हैं और उनको अगर हम कहें कि प्रोटेक्शन की बात या उनके डेवलपमेंट की बात कहें तो सरकार को परामर्श देने के लिए कितने संरक्षण परिषद गठन की गई है। तो जो परिषद हैं आप लोगों की, काउंसिल है, वो तीन है, ठीक है। तो तीन परिषद हैं, आठ क्या है हमारे जो अधिकार हैं वो आठ दिए गए हैं, ये हमें याद रखना है। केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण परिषद का अध्यक्ष कौन होता है?
वो उपभोक्ता मामलों का प्रभारी जो भी केंद्रीय मंत्री होगा, सेंट्रल का जो मिनिस्टर होगा, वही क्या होगा, आप लोगों का उपभोक्ता संरक्षण परिषद का अध्यक्ष होता है। केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण परिषद की सदस्य संख्या कितनी निर्धारित की गई है? तो वह वो है आपकी 150। तो आप लोगों को दिमाग में बिठाते चलना है, थ्री एट वन फिफ्टी, ये एक तरह का तरीका है चीज़ों को याद करने का, ठीक है। और जो केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण परिषद है, इसकी उप, जो काउंसिल है वो तीन है और तीन ही साल के लिए उसको क्या किया जाएगा, बनाया जाता है। क्वेश्चन है कि राजस्थान में जो उपभोक्ता संरक्षण के लिए कितने स्तरीय व्यवस्था की गई है, तो तीन स्तर की है। बिजली के सामान पर कौन सा एगमार्क वस्तु की गुणवत्ता निश्चित करता है, तो वो है आपका I S I. I S I क्या करेगा कि जो गुणवत्ता है वो सुनिश्चित की जाती है। आप लोगों ने देखा भी होगा, अगर आप लोगों ने लिया होगा कुछ आ, आ, सामान इलेक्ट्रिसिटी से रिलेटेड स्टैंडर्ड अगर आप लोगों ने लिया होगा तो आईएसआई उस पर लगा रहता है। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के तहत किस एजेंसी में 20 लाख तक की राशि के लिए निवारण पत्र प्रस्तुत किए जा सकते हैं? तो जिला फोरम में अगर 20 लाख तक का कोई बात है तो वो जिला फोरम में जा सकते हैं। बिजली के सामान पर हम ऑलरेडी देख चुके हैं आईएसआई, और ये चीज़ें मैं ऑलरेडी आप लोगों को बता चुका हूँ। चलिए नीचे देखते हैं, भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम में उपभोक्ताओं को कितने अधिकार दिए गए हैं, वो हैं आपके छः। तो आप लोग देख सकते हैं कि जो अंतर्राष्ट्रीय है उसमें आठ हैं, हमारे उसमें छः हैं, तो ये कहीं ना कहीं तीन हम लोगों ने देखा परिषद है, काउंसिल तीन है आप लोगों के, आठ अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे है, इंटरनेशनल लेवल पे है, छः क्या हैं, छः अधिकार क्या क्या किए गए हैं, कंज्यूमर को दिए गए हैं इंडिया में, ठीक है। 24 दिसंबर आप लोगों को याद होगा, 15 मार्च आप लोगों को याद होगा। तो ये सारी चीज़ें आप लोग एक सामने अपना माइंड मैप बनाते हुए ज़रूर चलिए, सारी चीज़ें एक साथ याद हो जाएंगी। आ, असत्य कथन जो देखा जाए, मीन्स जो फॉल्स स्टेटमेंट है, आईएसआई गुणवत्ता प्रमाणीकरण चिन्ह है जो खाद्य पदार्थों के लिए प्रयुक्त किया जाता है, तो बिल्कुल नहीं। आ, आप लोगों का जो आईएसआई होता है ये अन्य चीज़ों के लिए होता है, जबकि खाने के लिए खाद्य पदार्थों की बात की जाए तो एग, खाने के लिए एग मार्क होता है, ठीक है। बाकी चीज़ें आप लोग देख सकते हैं कि बाकी चीज़ें हम बात कर चुके हैं। कुछ चीज़ें आप इंग्लिश में हैं तो आप लोग उन्हें भी देख लीजिए, क्योंकि आ, सारी चीज़ें एक जगह नहीं मिल पाती हैं, तो इंग्लिश में देख लेते हैं, मैं हिंदी में आप लोगों को बताऊंगा। Consumer protection act is significant to, All goods and services means जो consumer protection act है वो सभी के लिए है, सभी तरह का कोई भी सामान आप खरीदते हैं उस पर लागू होता है, चाहे वो सर्विस है उस पर लागू होता है। How many rights does a consumer have under the Consumer Protection Act? So we are talking about here India, Indian context, okay, 1986। तो हम 1986 के लिए बोल रहे हैं, तो हमारा क्या है आंसर 6 है। And if we will be talking about international level, तो अगर इंटरनेशनल लेवल की बात करेंगे तो हम बात कर रहे होते 8, ठीक है। Let's come to the next one. Under the Consumer Protection Act, the rights of consumer do not include to be, uh, C presented. Okay, तो सेफ्टी के लिए है, चूज के लिए है और इन्फॉर्म्ड के लिए है। नेक्स्ट है when the seller manipulates the price it is known as, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों का, ये आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। तो ये आप लोगों का रेस्ट्रिक्टेड, अ, ट्रेड प्रैक्टिसेस कहा जाता है। अगर कोई सेलर, बेचने वाला क्या करे कि जो प्राइस है उसे ऊपर नीचे कर ले चीज़ों को, चीज़ों का, तो जो एमआरपी होती है, ठीक है, चीज़ों पे एमआरपी होती है, अगर एमआरपी से ऊपर ऊपर कर, करता है, नीचे करते हुए तो कोई केस नहीं करता, लेकिन अगर किसी ने प्लस कर दिया तो उस पर उस चीज़ के लिए रेस्ट्रिक्टेड ट्रेड प्रैक्टिसेस कहा जाता है। Under this act the minimum age of forum member of a district forum should be, तो सी है आपका 35। अगर, अ, फोरम की बात करें, जो जिला फोरम होता है उसमें 35 एज होनी चाहिए। The maximum age for state commission member should be, और अगर हम स्टेट मेंबर कमीशन की बात करें तो वो आपका डी मीन्स, uh, 67 एज होनी चाहिए, ऑलरेडी देख चुके हैं। नेशनल कमीशन मेंबर की बात करें तो इसमें सी है 70 तक चल जाएगी, मीन्स 35 हो गया आपका, 67 हो गया और 70, ठीक है। ये आप लोगों को ये डिस्ट्रिक्ट हो गया आपका, ये स्टेट हो गया आपका, ये आपका नेशनल हो गया। तो इस तरह से आप चीज़ों को बनाना सीखिए। जब भी आप स्टडी करेंगे, कुछ भी स्टडी करेंगे तो दो तीन चीज़ें ध्यान रखिए। एक, आप फटाफट माइंड मैप बना सकते हैं, कितना भी बड़ा टॉपिक है एक पेज में ही कवर हो जाता है। ओके, अगर आप, अ, 20 पेजेस पढ़ते हैं तो पूरा एक पेज में, वन पेज में कवर हो जाएगा। तो वन पेज में अगर आप लोगों ने 30 पेजेस कर रखे हैं तो आप सोच सकते हैं कि 30 पेजेस में कितने पेजेस हो जाएंगे। तो आप एक टॉपिक को बहुत अच्छे से स्टडी कर सकते हैं। आगे है which of the following forum can, uh, reappoint the same person to as its member, तो है आपका नन ऑफ डी, ये आपका आंसर है none of the above. Means जो, अ, अगर कोई मेंबर नेशनल कमीशन में है, स्टेट कमीशन में है, डिस्ट्रिक्ट कमीशन में है, तो दोबारा उसे कभी अपॉइंट नहीं करवाया जा सकता उसी फोरम में, सिंपल सी बात। In which forum it is compulsory to have a female member, तो ये है आप लोगों का कि अगर नेशनल कमीशन है, स्टेट कमीशन है, डिस्ट्रिक्ट कमीशन है, सभी में एक फीमेल होनी बहुत ज़रूरी है।
Within how many days the opposite party has to answer after they are informed about the complaint? तो है आपका थर्टी। अगर कोई कंप्लेन आती है तो अपोजिट पार्टी को आंसर कितने दिन में करना होता है? थर्टी डेज में। ये आप लोगों को ध्यान रखना है। तो इतने क्वेश्चंस हम लोगों ने इस पीडीएफ में कर लिए हैं, कुछ क्वेश्चंस नेक्स्ट पीडीएफ में हैं, उन्हें डिस्कस कर लेते हैं। तो कुछ क्वेश्चंस जो हैं वो हम यहाँ पर देख लेते हैं। ये वाला PDF, consumer protection act is significant to, ठीक है, ये आप लोगों का किसके लिए है? ऑल गुड्स एंड सर्विसेज के लिए। हम लोग इसे ऑलरेडी देख चुके हैं। सिक्स से आप लोग समझ गए होंगे कि जो इंडिया में हमें राइट दिए गए हैं वो सिक्स हैं। एट से आप लोग समझ गए होंगे कि ये इंटरनेशनल लॉ में इतना दिए गए हैं। कुछ नए क्वेश्चन भी मिलेंगे हमें प्रेजेंटेड, ये हम ऑलरेडी देख चुके हैं। अगर अब ये बात आती है कि जो रेस्ट्रिक्टेड ट्रेड प्रैक्टिस है वो क्या होती है। अगर कोई प्राइस को मैनिपुलेट कर लेता है, मीन्स जो किसी कीमत है उसे ज़्यादा या कम कर ले कर सकता है, तो अंडर दिस एक्ट मिनिमम जो हमने देखा था ना फोरम मेंबर की डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे कितनी थी? थर्टी फाइव थी। आप लोगों ने देखा स्टेट कमीशन में कितनी थी? सिक्सटी सेवन थी। और अगर हम नेशनल लेवल पे देखें तो सेवेंटी थी। ठीक है, कुछ नीचे नए क्वेश्चंस आएंगे आप लोगों के लिए। और जो रीअपॉइंट किया जा सकता है, किसी को दोबारा से अपॉइंट किया जा सकता है, नहीं किया जा सकता, किसी भी केस में नहीं किया जा सकता। फीमेल मेंबर कहाँ होनी चाहिए? सभी में फीमेल मेंबर होनी चाहिए। आगे चलते हैं। यहाँ पे अगर हमें किसी को थर्टी से देखते ही आंसर आ जाना चाहिए आप लोगों के दिमाग में कि तीस दिन में अगर अपोजिट पार्टी का केस हो गया है तो अपोजिट पार्टी को तीस दिन में आंसर करना पड़ता है। अब ये है आप लोगों का the consumer protection act enacted, जो इनेक्ट किया गया मीन्स बनाया गया, ठीक है, बनाया गया था वो आपका 24 अक्टूबर 1986 को बनाया गया था। ये डेट भी याद रख लीजिए, कभी-कभी सीधे-सीधे इसी तरह से पूछ लेगा तो क्वेश्चन बहुत टफ हो जाता है। 24 अक्टूबर, 24 अक्टूबर इस तरह से, ठीक है। तो आप लोगों को याद रखना है, थोड़ा सा ऐसे ही आप लोग याद रख लीजिए, क्योंकि मैं ट्वेंटी अक्टूबर 1988 ये तो आप लोगों को याद हो गया होगा, तो 20 में आप 4 प्लस कर लीजिए और 98 में 2 माइनस कर लीजिए, ठीक है, आप लोगों को याद रहेगा, रीजनिंग करके आप लोग याद रख सकते हैं इसको। तो वो date of birth या डेट ऑफ ईयर है मेरा, तो आप लोग याद रख सकते हैं इस तरह से। consumer protection act का क्वेश्चन आप आ, याद रखेंगे, ट्वेंटी अक्टूबर 1988 इस तरह से लिखिए, यहाँ प्लस फोर कीजिए या माइनस टू कीजिए, याद आप लोगों को अपने आप ही याद हो जाएगा। इस तरह से पिक्चराइजेशन से देखिए याद हो जाएगा। The consumer protection act 1986 extend to the whole India except Jammu and Kashmir and ये क्या था, जम्मू एंड कश्मीर तक एक्सटेंड नहीं था, लेकिन अब क्या होगा, जम्मू एंड कश्मीर तक भी uh, इसको अप्लाई किया जाएगा।
तो अगर हम देखें कि जो section two one B of consumer protection act 1986 है, कंप्लेनेंट मीन्स जो कंप्लेनेंट है वो कौन हो सकता है, ठीक है। तो ऑलरेडी हमने देखा कंज्यूमर हो सकता है और any consumer association registered under the companies act 1956 का हो सकता है। कंपनी एक्ट नाइन फिफ्टीन, 1956 के अंडर में कोई अगर कंज्यूमर है तो वो हो सकता है। और the central government of any state government, तो ये सभी क्या हो सकते हैं, कंप्लेनेंट हो सकते हैं, मीन्स कम, कंप्लेन कर सकते हैं आप लोगों की। तो ये आप लोगों का है एज पर, ये काफ़ी बड़ा हो जाएगा आप लोगों का क्वेश्चन, लेकिन इसे आप लोग ध्यान से देखेंगे कि जो अगर इसे पूरा इंग्लिश में पढ़ने के बजाय जो कंप्लेंट है वो उसका मतलब क्या है। सिंपल ये है कि जो प्राइस होगा वो किस तरह से और डिफाइन किया जाएगा, फिक्स्ड बाय और under any law of the time being force, कि जो प्राइस होगा वो उस टाइम पर आ, जो फोर्स, अगर हम लॉ के द्वारा कोई प्राइस बनाया गया है किसी चीज़ का तो उसको लेकर क्या की जाती है, कंप्लेन की जा सकती है। इसीलिए सिंपली बात आती है एमआरपी की। अगर एमआरपी से ज़्यादा कोई चार्ज करता है तो उसे हम मान सकते हैं कि आ, उस चीज़ पर कंप्लेन की जा सकती है। और जो गुड्स पे डिस्प्ले किया गया है, जो एमआरपी डिस्प्ले किया गया है उससे ज़्यादा हो सकता है। और प्राइस लिस्ट अगर हम बात करें तो उससे ज़्यादा चार्ज की किया जा रहा हो, जैसे किसी होटल में हम जाएं और उससे ज़्यादा चार्ज कर दिया जाए जो कि लिस्ट पर लिखा गया है। और एग्रीड बिटवीन द पार्टीज़, और कई बार ये होता है कि दो पार्टी के बीच में एक प्राइस क्या हो जाता है, फिक्स किया जाता है, और अगर उससे ज़्यादा बाद में चार्ज करना शुरू कर दिया जाए तो कंप्लेंट की जा सकती है।
अब बात आती है कि जो कंज्यूमर है इनकेस उसकी डेथ हो जाती है तो उसके बाद कौन उस केस को लड़ेगा या किसके हाथ में वो आएगा, तो उसका जो लीगल एयर होगा और रिप्रेजेंटेटिव होगा, जो मीन्स उसका उत्तराधिकारी होगा। As per section consumer protection act, appropriate laboratory means laboratory और ऑर्गेनाइजेशन। अब जो अप्रोप्रिएट लेबोरेटरी की बात आती है, लेबोरेटरी वो क्या होती है, वो मीन्स ये शब्द जो आएगा वो किस चीज़ के लिए आएगा, तो वो होगा आपका recognised by the central government की कोई अथॉरिटी दी गई हो चीज़ को, recognised by state government, state government के अंडर में कोई चीज़ हो या उसने रिकग्नाइज किया हो, फाइनेंस्ड और एडेड बाय सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट फॉर कैरिंग और आउट एनालिसिस। मीन्स सिंपली अगर सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के अंडर में कोई चीज़ आती है तो वो क्या होगा आपका लेबोरेटरी, अप्रोप्रिएट लेबोरेटरी उसको माना जाएगा। अब इसके बाद आता है complaint means allegation written by complaint तो यहाँ पे शब्द है आप लोगों का कि कंप्लेंट जो वर्ड आएगा वो किस चीज़ के लिए आएगा। तो आप लोग आंसर देख सकते हैं कि ये चारों इसके क्या हैं, आंसर हैं। तो ऊपर भी आप लोगों ने देखा होगा कि यूजुअली जो फोर्थ है, चारों चीज़ें हैं। तो ये क्वेश्चन इसलिए आप लोगों को ठीक याद होने चाहिए क्योंकि इसमें कुछ भी चीज़ें आप लोगों को पूछी जा सकती हैं। एन अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिस और रेस्ट्रिक्टेड ट्रेड प्रैक्टिस हो सकता है जब कंप्लेंट की बात आती है तो। The good service bought hired suffer from one or more defect deficiency. अगर आपने कोई सर्विस या गुड खरीदा है, कोई सामान खरीदा है और उससे आप लोगों को कुछ नुकसान होता है या उसमें कोई डिफेक्ट आता है या डिफिशियंसी होती है तो। नेक्स्ट है आप लोगों का अ ट्रेडर और सर्विस प्रोवाइडर है charge a price excess of the price. Simple सी बात है, ज़्यादा पैसा अगर ले लिया है तो। Goods service which are hazardous, अगर कोई चीज़ खरीदी है लेकिन वो क्या है उससे काफ़ी नुकसान है तो भी आप लोग क्या कर सकते हैं, कंप्लेन कर सकते हैं। अब नेक्स्ट आपका कि मैन्युफैक्चरर कौन है, ठीक है। तो आप लोग देख रहे होंगे कि ऊपर से हम नीचे की तरफ देखते जा रहे हैं कि हम मैन्युफैक्चरर हमें पता है, कंज्यूमर कौन है हमें पता होना चाहिए, और जो कंप्लेन है वो किस तरह से हो सकती है, कौन-कौन सी चीज़ें उसमें इंक्लूड हैं। तो जब हम मैन्युफैक्चरर की बात करेंगे तो makes a manufacturer any good or part there हो। तो अगर मैन्युफैक्चरर की बात करें हम तो मैन्युफैक्चरर वो कोई भी हो सकता है जो कि कोई सामान बनाता है या कोई पार्ट बनाता है। और सेकंड टाइप जो मैन्युफैक्चरर होगा वो खुद तो पार्ट नहीं बनाता, लेकिन अगर असेंबल भी करता है कुछ चीज़ों को, जैसे लैपटॉप वगैरह असेंबल किए जाते हैं तो भी वो मैन्युफैक्चरर काउंट होगा। और तीसरी चीज़ ये है कि अगर किसी ने कोई चीज़ बनाई है और उस पर उन्होंने अपना मार्क रख दिया है तो उसको भी क्या कहेंगे हम, मैन्युफैक्चरर ही काउंट करेंगे। अब यहाँ पे आप लोगों का कि as per section two one M of consumer protection act 1986 person includes, अगर हम पर्सन की बात करें तो वो है a firm whether registered or not, और a Hindu undivided family, a cooperative society और every other association of persons whether registered under the societies registration act 1860 और नॉट। तो इसमें सभी सारी चीज़ें आती हैं। एक फर्म आता है, आ, फर्म हो सकता है चाहे वो रजिस्टर्ड हो और चाहे नहीं हो, और कोई हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली हो सकती है, कोऑपरेटिव सोसाइटी हो सकती है, और आ, कोई अगर चीज़ है, पर्सन हो या एसोसिएशन हो, आ, वो क्या है आप लोगों का रजिस्टर्ड हो, तो ये सारी चीज़ें क्या आ सकती हैं, पर्सन्स में इंक्लूड होंगी। रेस्ट्रिक्टिव ट्रेड प्रैक्टिस इंक्लूड, ये आप लोगों को ध्यान से देखना है। मैंने पिछली पीपीटी में भी आप लोगों को बताया था, पीडीएफ में। Delay beyond the period agreed to trader in supply of goods और in providing the services which has led to rise in the price. अगर किसी ने क्या किया कि कहा कि 22 तारीख को आप लोगों को ये चीज़ मिल जाएगी, लेकिन आ, क्या हुआ कि 24 तारीख को उसने वो चीज़ दी, अब उसने उसमें प्राइस बढ़ा दिया, तो ये भी आपका क्या है, रेस्ट्रिक्टेड रेस्ट्रिक्टिव ट्रेड प्रैक्टिस इसको कहा जाता है। Any trade practice which requires a consumer to buy, hire, avail of any goods or services as condition precedent to buying, hiring, availing or other goods or services. तो दोनों चीज़ें क्या है इसमें शामिल हैं। और आ, कि अगर आप किसी को क्या कहते हैं कि आ, आपने कोई सामान देना था उसे और बाद में उसकी उसकी प्राइस फिर बढ़ा दी, तो ये दोनों के दोनों किस में आएंगे, आपके रेस्ट्रिक्टिव ट्रेड प्रैक्टिस में आती हैं। स्पूरियस गुड्स एंड सर्विसेज, तो स्पूरियस गुड्स एंड सर्विसेज जो आता है वो सेक्शन 2100 में आता है। ये आप लोगों को सिंपल सा याद रखना है। तो इससे जो धोखाधड़ी की बात है, spurious goods and services means इसे समटाइम्स वी से अनक्लियर, अगर कोई चीज़ क्या है छुपा कर की गई है तो उससे रिलेटेड जो सेक्शन है स्पूरियस, स्पूरियस को आप लोगों को याद रखना है कि सेक्शन 2100 में ये है आप लोगों का। उसके बाद आता है आपको का unfair trade practice. Unfair trade practice किस में आता है, टू वन आर में है ये आप लोगों का। ये भी आप लोगों को प्रैक्टिस कर सकते हैं आप लोगों का। तो as per consumer act unfair trade practice includes, तो ये ये चीज़ें हम देख चुके हैं already. Falsely represent good services कि कोई गलत तरीके से रिप्रेजेंट करे, कोई किसी प्रोडक्ट को गलत नाम से बेचे या रिबिल्ड कर दे उसे, सेकंड हैंड रिनोवेटेड कर दे और फिर उस चीज़ को बेचे, और represent that the goods और services have sponsorship, approval, performance characteristics, accessories, uses और benefits which such goods और सर्विसेज do not have. और अगर कहे कि ये चीज़ है और बाद में आपको वो चीज़ ना मिले तो आ, क्या होता है कि वो भी आप लोगों का यहाँ पे प्रोटेक्ट किया जाता है। Which section of Consumer Protection Act states about the Central Consumer Protection Council? तो सेंट्रल कंज्यूमर प्रोटेक्शन काउंसिल जो हमने ऊपर बात की थी वो सेक्शन 4 के तहत आता है।
Who shall be the chairman of the Central Consumer Protection Council? तो चेयरमैन कौन बनता है इसका? The minister of charge of the consumer affair in the central government क्या बनेगा इसका? प्रोटेक्शन काउंसिल का आप लोगों का चेयरमैन बनता है। नेक्स्ट है the central council shall convene at least one meeting in a year, कम से कम एक मीटिंग इसकी सेंट्रल काउंसिल की होनी चाहिए एक साल में। Which section of the Consumer Protection Act 1986 states about the objects of the Consumer Protection Council? तो वो है आपका, अ, सिक्स। तो इसमें कहा जा रहा है the objects of the Consumer Protection Council, ठीक है, वो आपके ऑब्जेक्ट्स जो बताए गए हैं वो सेक्शन सिक्स में बताए गए हैं। अब जो ऑब्जेक्ट्स हैं वो कौन-कौन से हैं, अ, प्रोटेक्शन एक्ट में? The right to be protected against the marketing of goods services which are hazardous to life and property, means कोई घर में बैठ के मीन्स जैसे ठेली लगा के कोई बम नहीं बेच सकता, ऑल राइट, बॉम्ब्स नहीं बेच सकता। इस तरह से क्या है कि जो चीज़ें हजार्डियस हैं उन चीज़ों को ना बेचा जा सके। जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा कि कोई, आ, शराब इस तरह से नहीं बेची जा सकती और चीज़ें नहीं बेची जा सकती, ठीक है। The right to be informed about the quality, quantity, potential purity, means जो भी आप बनाओगे वो सारी चीज़ें आप लोगों को क्या करनी पड़ेंगी, पहले कंज्यूमर को बतानी पड़ेंगी। ऐसा नहीं है कि आप खाली शीशी में बत-, कोई चीज़ भर के और किसी को दे दें और बोले कि ये बहुत अच्छी चीज़ है। तो आप लोगों को पहले बताना पड़ेगा कि इस जो शीशी में रखा हुआ है वो किस चीज़ का है, क्या-क्या उसके अंदर है। The right to seek redressal against unfair trade practices और रेस्ट्रिक्टिव ट्रेड प्रैक्टिसेस और अनस्क्रपुलस एक्सप्लॉयटेशन ऑफ कंज्यूमर्स। तो अगर आप लोगों के साथ कुछ बुरा होता है तो अनफेयर ट्रेड होता है, तो आप लोग क्या कर सकते हैं, उसके लिए प्रोटेक्शन ले सकते हैं। The right to consumer education, ये भी हिस्सा है उसका। Which section of the Consumer Protection Act 1986 states about the State Consumer Protection Council? अगर हम बोले कि स्टेट कंज्यूमर प्रोटेक्शन काउंसिल की बात किस में कही गई है, सेक्शन सेवन में कही गई है। और सेंट्रल प्रोटेक्शन की बात की गई, अ, सेंट्रल कंज्यूमर प्रोटेक्शन काउंसिल की बात फोर में कही गई है। ये ऊपर हम लोग देख चुके हैं। तो मैंने आप लोगों को पहले कहा है कि आप लोग इस तरह से अगर एक सामने बना लेंगे सारी चीज़ों को, जैसे हमने सेवन बना लिया, फोर, सेक्शन फोर बना लिया, ये सेंट्रल का है, स्टेट का है, इस तरह से आप लोग बनाएँगे तो एक सामने चीज़ें होंगी। Who shall be the chairman of the state consumer protection council? तो स्टेट कंज्यूमर प्रोटेक्शन का कौन होगा? सिंपल सी बात है, minister in charge of the consumer state consumer affairs in state government. जो कंज्यूमर अफेयर्स जिस मिनिस्टर के अंडर में होगा वही स्टेट गवर्नमेंट में इसका क्या होगा, हेड होगा, चेयरमैन होगा।
स्टेट कंज्यूमर प्रोटेक्शन काउंसिल में कौन-कौन लोग होते हैं, तो उसमें आप लोगों का फर्स्ट कि द मिनिस्टर जो हेड है उसका chairman, such member of other officials and non official member prescribed by the state government. State government जिन लोगों को रखना चाहे उनको रख सकती है। Such number of, uh, other official और non official members nominated by the central government, और जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने नॉमिनेट किए हों। तो तीन तरह से लोग इसमें रहते हैं। एक तो हो गया आपका चेयरमैन, दूसरा हो गया आप लोगों का कि जो स्टेट गवर्नमेंट के स्टेट गवर्नमेंट ने बताए हैं, और तीसरे हो गए जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने नॉमिनेट किए हैं। How many non-official member can be nominated by central government in the, uh, to the state consumer protection council? तो वो कितने लोग हैं? दस होने चाहिए। तो आप लोगों के को समझ में आ गया होगा, छः आठ दस, ये हो गया आपका ट्वेंटी फोर अक्टूबर, बहुत सारी चीज़ें हैं, सेक्शन फोर, सेक्शन सेवन, सारी चीज़ें आप लोग लिखते चलिए, आप लोगों के आंखों के सामने होनी चाहिए। The state council shall held how many meetings या, तो स्टेट काउंसिल के लिए वन है ज़रूरी है, सॉरी टू ज़रूरी है, सेंट्रल के लिए वन था, ठीक है। तो आप लोगों को one two six eight ten twenty four October, इस तरह से आप लोगों के दिमाग में एक लिस्ट बनती हुई चलती जानी चाहिए। Which section of the Consumer Protection Act 1986 established that the state government shall establish for every district a council to be known as the District Consumer Protection Council? तो ये सेक्शन एट ए के तहत होता है, डिस्ट्रिक्ट वाला जो है, ठीक है। तो याद आ रहा होगा आपको फोर सेवन एट ए, तो एट ए के तहत क्या होगा, डिस्ट्रिक्ट कंज्यूमर प्रोटेक्शन काउंसिल आएगा। उसके बाद है who shall be the chairman of the district consumer protection council, तो वो होगा आपका कलेक्टर ऑफ द डिस्ट्रिक्ट। यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंस है, इसे याद रखिए। The number of official and non-official members in, uh, in District Consumer Protection Council is prescribed by state government. ये किसने, कौन बताएगा इसको? स्टेट गवर्नमेंट ही इसको बताती है डिस्ट्रिक्ट कंज्यूमर प्रोटेक्शन काउंसिल के बारे में। District council shall held meetings every year, तो ये आपका टू, स्टेट वाले का कितना था टू, सेंट्रल वाले का कितना था वन, डिस्ट्रिक्ट वाले का कितना है टू, एट ए से ए की वजह से ये बनता है।
Under section nine of the consumer protection act, किसकी बात हो रही है? सेक्शन नाइन में consumer protection act में which of the following consumer dispute redressal agencies were constituted the purpose of this act. तो इसमें आप लोगों को ये देखना है कि जो थर्टी, जो अंडर सेक्शन नाइन में है उसमें कौन-कौन सी चीज़ें कही गई है। A consumer dispute redressal forum, forum in each district of the state, ये बात कही गई है, और स्टेट में कही गई है, और डिस्ट्रिक्ट में तो कही गई है, स्टेट में भी एक फोरम होना चाहिए और नेशनल कंज्यूमर फोरम भी होना चाहिए। ऑलराइट, तो ये चीज़ें क्या हैं आप लोगों की, तीन चीज़ें हैं, तो तीनों चीज़ें इसमें आप लोगों की होंगी, लेकिन जो फोर्थ है वो नहीं कही गई है। President of the district forum shall be a person who has been or is qualified to be a district judge. तो जो प्रेसिडेंट होना चाहिए वो डिस्ट्रिक्ट फोरम में वो क्वालिफाइड होना चाहिए, एक वो मीन्स वो डिस्ट्रिक्ट जज के लिए क्वालिफाई होना चाहिए। Each district forum shall consist of number of members. President, एक तो प्रेसिडेंट होगा और one of shall be a women, उसमें वुमेन भी होनी चाहिए, वुमेन तो सभी में होनी चाहिए, तो इसमें क्या है आप लोगों का two. So with this we end both the PDFs for Consumer Protection Act. आप लोगों को काफ़ी सारी चीज़ें इससे रिलेटेड याद हो गई होंगी, तो आप लोगों ने माइंड मैप भी बना लिया होगा साथ ही साथ, अगर नहीं बनाया होगा तो पीडीएफ्स आप लोगों के पास में है, उन्हें बना लीजिए और याद कीजिए सारी चीज़ें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।